रिकॉर्ड स्टार्टेड। हम बात कर रहे थे freelancing तो हम सीखेंगे सीखेंगे, लेकिन जो सॉफ्ट स्किल, जो तमाम स्टफ जो बहुत ज़रूरी है एक प्रोफेशनल freelancing जर्नी में, आ, वो हम कवर कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो आज जो हमारे पास टॉपिक है वो है यूट्यूब। यूट्यूब हम सब जानते हैं कि यूट्यूब एक वीडियो प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बेतहाशा कंटेंट भरा पड़ा हुआ है। इस बात को तो कोई भी डिनाई नहीं कर सकता कि हम सारे दिन यूट्यूब पे बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं यूट्यूब का, और पूरा पूरा दिन हम यूट्यूब पे गुजारते हैं तिलावत के लिए, लर्निंग के लिए, म्यूज़िक के लिए और और जो ड्रामास हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए और मुख्तलिफ़ कंटेंट देखने के लिए। और जैसे कि बहुत सारे लोग हमारे यूट्यूब के ऊपर एज अ ब्लॉगर उन्होंने फैम भी कमाया, उन्होंने अपना नाम भी कमाया, जैसे आपके हमने स्क्रीन पे हैं जैद अली, और ये हमारे एक पाकिस्तानी व्लॉगर हैं। अच्छा इरफान, हमारे इरफान साहब को मैंने हॉस्ट कॉज बनाया, वो खुद निकल गए, मैं किसी और को कॉज बना रहा हूँ। किसको बना दूँ और हैंड ड्रेस कर दें? आज हमारी मैम फरजाना नहीं है ना, वरना वो तो teacher भी हैं, उस्ताद भी हैं। अच्छा एक दो तीन चार मैं बना रहा हूँ। हिफ्ज़ा, हिफ्ज़ा ठीक है हिफ्ज़ा,
Okay sir.
अच्छा जो भी आए ना क्लास में उसको आने दें, फ़ौरन से आने दें। ये मुझे डिस्टर्ब मुझे डिस्टर्बिंग होती है कि वो सामने नोटिफिकेशन आता है, बात कहीं से कहीं निकल जाती है, सॉरी। अच्छा ये हमारे जैद अली हैं जो एक पाकिस्तानी हैं और ये वीलॉगिंग करते हैं यूट्यूब पे। आप जैद अली सर्च करेंगे तो आपको इसकी बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे, गूगल पे आपको नज़र आएंगी। और ये यूएस में होते हैं। इसी तरह हमारे साथ ये शेख इदरीस हैं, शाम इदरीस नाम है लेकिन शेम इदरीस बोलते हैं। और बहुत सारे यूट्यूबर्स दुनिया भर से, जिस तरह आपने हमारे दानिश दानिश अली हैं और जो वो इंजीनियर वगैरह बेच रहे थे, और आ, क्या नाम है उनका, पी फॉर पकाऊ का, नादिर नादिर अली हैं। और मुफ्तियान इकराम में हमारे तारिक मसूद साहब, तारिक जमील साहब, मशहूर ब्रांडेड। तो ये सारे यूट्यूबर पर अपनी वीलॉग भी बनाते हैं और ये इन्होंने यूट्यूब से बेतहाशा पैसा भी कमाया और फैम भी कमाया। अच्छा, लेकिन हम चूँकि बात कर रहे हैं जा फ्रीलांसर, हमें यूट्यूब से हम किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। यूट्यूबर यूट्यूब की इम्पोर्टेंस फ्रीलांसर के काम के लिए इतनी ही ज़रूरी है और इत्तेफाकन बहुत सारे फ्रीलांसर इसकी अहमियत को खो बैठते हैं और इसका फ्रीलांस काम में इस्तेमाल नहीं करते। ये एक बहुत लम्हा कम जो है ना वो है फ़िक्रिया, लम्हा फ़िक्रिया है। हमें फ़िक्र करनी चाहिए कि हम यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म से हम फ़ायदा नहीं उठा रहे। एज अ फ्रीलांसर दो तरीक़ों से आप यूट्यूब को अपने काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। To learn new skills, number two promote your work as a freelancer. आप न्यू स्किल्स सीख सकते हैं और फिर आप अपने काम को यूट्यूब के ज़रिए से प्रमोट कर सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा पहले वाले जो पॉइंट है टू लर्न न्यू स्किल्स को, को थोड़ा सा डिटेल से थोड़ा सा डिटेल में हम जाएंगे। मिसाल के तौर पर अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हैं और आपका शौक़ भी है और ग्राफिक डिज़ाइनिंग का बेसिक ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी आती है, लेकिन आप एडवांस लेवल पर नहीं पहुंच पा रहे, तो अगर आप YouTube पर लिखेंगे कि लर्न ग्राफिक डिज़ाइनिंग तो बेतहाशा वीडियोस हमारे पास आ जाती हैं जो कि इंग्लिश में हैं, उर्दू में है, हिंदी में है। मैं ये बात ज़रूर करना चाहूँगा कि पाकिस्तान में इतना कंटेंट नहीं है यूट्यूब के ऊपर। यूट्यूब के ऊपर पाकिस्तानी जो टीचर्स हैं, trainer हैं, और ये बहुत लम्हा फ़िक्रिया है और ये बहुत ज़रूरी है कि हम इस बात की अहमियत को समझें कि तमाम ट्रेनर्स, तमाम teacher, मोटिवेशनल स्पीकर्स को का जो कंटेंट है उन्हें ऑनलाइन यूट्यूब पर मौजूद होना चाहिए। वेस्ट में बेतहाशा कंटेंट पड़ा हुआ है और इसके साथ साथ हमारे हमसाए मुल्क में अगर हम लिस्ट नाम निकालें मोटिवेशनल स्पीकर की तो वो संदीप, मनदीप, फलानी, राजू, पता नहीं क्या, कमल फमल और ये सब, लेकिन बेतहाशा कंटेंट है हमारे पाकिस्तान में। अगर हम सर्च करें तो पाकिस्तानी बहुत लिमिटेड, एक कासिम अली शाह साहब हैं और एक डॉक्टर ज़फ़र जावेद इकबाल साहब हैं और बस। अगर हम और बात करें तो हमें बहुत कम ऐसी हस्तियां नज़र आती हैं जो यूट्यूब पे अपना कंटेंट डालती हैं।
खैर एनीवे, हम तो डाल रहे हैं अपना माशाल्लाह यूट्यूब पे लाइव चल रहा है, बल्कि हम तो लाइव क्लासेस जिसके हम फीस पे ले रहे हैं वो हम यूट्यूब पे फ्री में पढ़ा रहे हैं। तो अगर आप एक स्किल सीखना चाहते हैं एज अ फ्रीलांसर, आप यूट्यूब का इस्तेमाल कीजिए। मैंने अपनी ज़िंदगी में यूट्यूब का बेतहाशा इस्तेमाल किया, दिल खोल कर मैंने कोई कंजूसी नहीं की, इतना ज़्यादा <laughs> इस्तेमाल किया है मैंने। मैं प्रोग्रामिंग सीखना चाहता था और अपनी स्किल को इंक्रीज़ करना चाहता था, दिल खोल कर मैंने यूट्यूब का इस्तेमाल किया। जब मैं वो जब हम वो कीवर्ड लिखते हैं तो जितनी भी वीडियोस, फॉर एग्जांपल मुझे program, I want to learn programming tutorial, तो उसके <laughs> लिहाज में जितनी भी वीडियोस आती थी उन सब के ट्यूटोरियल में अपने आप को चैलेंज करता था कि मैंने अगले दिन बगैर वीडियो देख के काम करना है। आप भी कीजिएगा, आप अपने आप को चैलेंज कीजिएगा कि मैं एक वीडियो आप देखें, एक ट्यूटोरियल देखें और कि भाई अगले दिन तक बगैर वीडियो देखे मुझे काम करना है, चाहे वो वर्डप्रेस हो, वो एच टी एम एल हो, वो कंटेंट राइटिंग हो, या कोई प्रोग्रामिंग पाइथन, जावा जैसी, सी प्लस प्लस जैसी लैंग्वेजेस हों, आप यूट्यूब से उनको सीख सकते हैं। आप अपने आप को चैलेंज करें कि मैंने नया स्किल सीखना है, एक नया टूल सीखना है और मैं इस स्किल को लेना चाहता हूँ या चाहती हूँ और इस पार्टिकुलर स्किल को सीख कर ताकि आइंदा मुझे किसी भी किस्म के प्रोजेक्ट हो मैं इस पर बिड कर सकूँ, तो मुझे दोबारा यूट्यूब पे जाना न पड़े। हमने तो एक्सपीरियंस से तजर्बा कर करके अपना बहुत हार्ड वर्क से वो स्किल सीख लिया है। तो यूट्यूब फॉर यू जो न्यू स्किल, आम तौर पर यूट्यूब की अहमियत को जो लोग हैं वो भूल चुके हैं और ख़ास तौर पर फ्रीलांसर। यूट्यूब के फ़ायदे नंबर एक, यूट्यूब फ्री है। नंबर दो, डाइवर्सिफाइड कंटेंट है यूट्यूब पे। और इसके बाद योर ओन कंफर्ट जोन, कि आप अपने ही टाइम के अंदर, अपने ही कंफर्ट जोन के अंदर आप इसको सीख सकते हैं।
अच्छा <clears throat> ये तीनों बातें जो मैंने आपसे जिक्र की बहुत अहम है। आजकल के दौर में फ्री में कोई नहीं सिखाता और यूट्यूब पर बेतहाशा कंटेंट पड़ा है। आप किसी भी फील्ड के बारे में नॉलेज हासिल करना चाहते हैं तो आप फ्री में सीख सकते हैं बग़ैर किसी फीस के। हाँ, एक एक रिक्वेस्ट जो मेरी भी आपसे है और तमाम यूट्यूब चैनल वाला करता है कि भाई मेरे चैनल को बताएं ना आप लोग मेरे साथ तो नहीं,
सब्सक्राइब करें।
और और दूसरा बेल का आइकॉन दबा दीजिए।
सब्सक्राइब करना।
तो ये ये इनकरेज चाहिए होती है सिर्फ, और वो फ्री में कंटेंट डाल रहा है, हम फ्री में सीख रहे हैं, देख रहे हैं, और पैसे वो पैसा कमा रहा है, आपको नॉलेज मिल रही है। तो और वो पैसे कैसे कमाता है? यूट्यूब के ऊपर जो ऐड चलते हैं, हफ्जा आप फ़ौरन ऐड कर दिया करें, फ़ौरन बगैर पूछे। बस मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं, मुझे नोटिफिकेशन आते हैं तो वो जहन चेंज हो जाता है। तो
अ, सर आपने हफ्सा को नहीं मुझे किया हुआ है।
किसको चलें जो भी हैं,
मैं मैंने एक्सेप्ट करनी ड्राइंग।
ठीक है ठीक है। अच्छा, तो इस वजह से यूट्यूब का कंटेंट फ्री होता है और आपको एंड यूज़र आप सीखें जो कुछ आपको सीखना है, जो आप सीखना चाहते हैं। अच्छा, नंबर दो, यूट्यूब पर डाइवर्सिफाई कंटेंट होता है। मुख्तलिफ ममालिक से, कोई अमेरिका से, कोई कनाडा से, कोई पाकिस्तान से, दुनिया में बेतहाशा ममालिक हैं, मुख्तलिफ कल्चर, मुख्तलिफ ममालिक से लोग अपना कंटेंट डाल रहे होते हैं। ये भी नहीं है कि अगर आपको किसी एक की यहाँ पे तो आपके पास एक ही teacher है और एक ही क्लास है, अगर आप इसको कहें कि मुझे समझ में नहीं आ रही तो आप क्लास से बाहर, लेकिन यूट्यूब के ऊपर आपके पास बेतहाशा कंटेंट, बेतहाशा, एक teacher की समझ में नहीं आ रही, दूसरे उससे अच्छा एक्सप्लेन, मुख्तलिफ बैकग्राउंड के, मुख्तलिफ एक्सपीरियंस के लोग हैं, डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट से आपको सीखने को मिल रहा है, मुख्तलिफ स्किल मुख्तलिफ teacher से सीखने को आपको यूट्यूब पे मिल रही है। आखिरी बात, आप अपने टाइम जोन में सीख सकते हैं। आप अगर बैठ के सीखना चाहें, बैठ के लेट कर सीखना चाहें, रात में चाहें, दिन में चाहें, जब भी आप चाहें आप इसको देख सकते हैं, प्ले बैक कर सकते हैं जब आप चाहें। आपको अच्छी लगे तो आप दोस्तों से भी शेयर करें। एक दरख्वास्त ज़रूर है आपसे कि आप सीखिए ज़रूर। अच्छा, जी, पता नहीं एक साथ आ गए हैं। हम पहले ही लेक्चर से बात करते आ रहे हैं कि खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जिनके ज़रिए माश इनका शौक़ होता है। इसकी वजह ये होती है कि जब आप अपने पैशन को मोनेटाइज करेंगे तो फिर आपका काम करने का दिल भी करता है, आपका एक्स्ट्रा टाइम लगाने का अपने काम में दिल भी करता है। लेकिन एक अहम सवाल वही है कि अपनी स्किल को प्रैक्टिस कैसे करें, अपने आप को पॉलिश कैसे करें, अपनी स्किल को एडवांस कैसे किया जाए। क्योंकि हमने ये बात भी की कि आए दिन टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन इतनी तेज़ी से इतनी तेज़ी से आ रही है कि अगर आप पुराने ही स्किल पर रह गए और आपने स्किल को इम्प्रूव नहीं किया तो ये बहुत अहम है कि आप प्रैक्टिस तो आप पीछे रह जाएंगे। तो ये बहुत अहम है कि आप प्रैक्टिस करते रहें, इसमें इम्प्रूवमेंट लेकर आएँ, because you जो एडवांस होते हैं अपने स्किल में वो इन प्रोजेक्ट को भी अंडरटेक कर सकते हैं जिनमें बिड की क्वांटिटी लिमिटेड होती है, क्योंकि हर कोई स्किल सेट इम्प्रूव नहीं कर सकता। ये भी एक स्किल है कि अपने स्किल सेट को इम्प्रूव करना भी एक स्किल है, और ये एक किस्म का एडवांटेज आपको हासिल है कि आप लर्नर बने, सीखते रहें, सीखें। जो हमेशा आपको बता रहा हूं कि आप अपनी स्किल को एडवांस करें, एडवांस करें, इसका मतलब ये है कि आप इन प्रोजेक्ट को भी बिड कर सकते हैं जिन प्रोजेक्ट्स को भी इन प्रोजेक्ट को आप कंप्लीट कर सकते हैं जिनमें कंपटीशन कम है, जिनमें कंपटीशन कम है, आपने अपनी स्किल को प्रैक्टिस किया है और आप उन पे बिड कर सकते हैं। और जिनमें कंपटीशन कम है, यकीन कीजिए उनमें पैसा ज़्यादा है। जिस जिसमें कंपटीशन कम है वहाँ पैसा ज़्यादा है, और जहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा है वहाँ पैसा कम है, मेहनत ज़्यादा है। अच्छा, जैसे कि आपको पता है, मैंने मैंने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर Developer हूँ, लेकिन मैंने कंप्यूटर साइंस में मास्टर नहीं किया, लेकिन हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस किया है। जहां आप अपने स्किल को अपग्रेड करेंगे और एडवांस करेंगे तो आप ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट पर बिड कर सकते हैं जो सुनने में मुश्किल लगे, करने में तो बहुत दूर की बात है भाई। तो हमें हमेशा जहाँ पर मुश्किल प्रोजेक्ट हो इसके साथ प्राइस भी अच्छी होती हैं, ये नोट करने की बात है। How to practice your skill. अच्छा, ये अपने स्किल की प्रैक्टिस करें दो घंटे तीन घंटे, लेकिन एक वादा अपने आप से ज़रूर करें, वो ये कि जो भी ट्यूटोरियल आप देखें इसके बाद एक दफ़ा देखा या दस दफ़ा देखा, बीस दफ़ा देखा, जब प्रैक्टिस करना शुरू किया तो जब आप इसको कहें कि मैं इसको दोबारा नहीं देखूंगा, बारह घंटे तक इसको नहीं देखूंगा या चौबीस घंटे तक मैं इसको नहीं देखूंगा, ये जो आपने अपने आप से वादा किया है इसका क्या होगा, इससे आपकी जो लर्निंग है जो आपके माइंड से कनेक्ट होती है वो डेवलप होती है और ऑटोमेटिकली आपकी जो स्किल है वो एडवांस होना शुरू हो जाती है। बल्कि आपको पता है अगर मैंने एक वीडियो देखी और फिर भी अपने आप से वादा करता हूँ कि इसको मैं रिपीट नहीं करूँगा, मैं काम करूँगा, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग हो, चाहे वो डेवलपमेंट हो, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे वो डेटा एंट्री हो, लेकिन जब मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँगा, ये वादा आप अपने आप से आज कर लें। और अगर मैं कोई पॉइंट मिस कर गया तो 24 घंटे से पहले मैं इसको दोबारा नहीं देखूंगा। ये जो आप सेल्फ असेसमेंट करते हैं और लर्निंग स्किल आपकी, इससे आपकी लर्निंग स्किल डेवलप होती है, तो ये बहुत अहम है। ये जो आपकी नॉलेज है ना, आपकी स्किल ग्रैपिंग में उसको इन्हांस करता है कि आप एक वीडियो को एक दफ़ा देखें, दस दफ़ा देखें, लेकिन जब आपने देख ली, अब आप उसकी जब प्रैक्टिस करेंगे तो उसके बाद जब आप 24 घंटे बाद जो आपके उसको दोबारा देखें तो इससे आपको वो जो स्किल है, और जब आप वीडियो देखेंगे और आपके जहन में ये होगा कि मैं इसको दोबारा नहीं देखा, तो आप इतने गौर से, इतनी कंस्ट्रक्शन, इतनी तवज्जो से, ध्यान से आप इस वीडियो पर फोकस करेंगे कि जब मैं ये काम करूँगा तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि दोबारा इस वीडियो में पर नहीं जाना। अगर वो वीडियोस आप काम वीडियोस देख रहे हैं और जनाब उससे आप काम भी कर रहे हैं, टाइप भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें, तो ये आप अपने आप से चैटिंग कर रहे हैं।
अच्छा, ये, ये जब आप ये प्रोसेस रिपीट करते हैं, इससे आपकी प्रोफेशनल स्किल्स अच्छी होती है और इससे आप, मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ है। और मैं आपसे भी कहूँगा कि रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस न्यू स्किल का जो है अपने आप को सेल्फ असेसमेंट करें और इनको, इस स्किल को डेवलप करें। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह ये नुस्खा लुक़मानी आपके लिए ज़रूरी कारआमद साबित होगा। बल्कि ये तो नुस्खा सुलेमानी नहीं है, ये हमारा नुस्खा है, तो इसको कुछ और नाम दे देते हैं। अच्छा, हमारे पास अगला टॉपिक है। ये बात तो बिल्कुल सही है कि आप freelancing के अंदर आपको टाइम, प्लेस, ट्रैवल और बॉस की चिक-चिक से भी आप आज़ाद होते हैं, आप अपने आप के बॉस होते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपके साथ कुछ अहम बातें, जो गलतियाँ आमतौर पर फ्रीलांसर्स करते हैं, वो बहुत अहम गलतियाँ हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। पांच गलतियाँ हैं जो freelancing के अंदर, freelancing के दौरान करते हैं, वो आपको मैं इसमें इंशाल्लाह नोटिफाई करवाते हैं। ये गलतियाँ आपसे अनजाने और अनजाने में भी हो सकती हैं, लेकिन जो आपके काम, आपके करियर, जो आपके लॉन्ग टर्म करियर और गोल है, उसको नज़रअंदाज कर देती हैं और आपके करियर को ख़त्म कर। नंबर एक, setting random rate. Setting random rates. अगर हमने अपने रैंडम रेट बता दिए, इसकी मिसाल आप यूं ले लीजिएगा कि आपके एक फल की दुकान है, सुबह के वक्त बिल्कुल हाई पे रेट चल रहे होते हैं, दोपहर में जब थोड़े मोड़े धूप मार लेती है तो वो मक्खियाँ ऊपर बैठ जाती हैं तो थोड़े से कम हो जाते हैं, और शाम के वक्त आपके फल की कीमत बिल्कुल ही गिर जाती है।
तो मिसाल के तौर पे अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हैं और आप कहते हैं कि क्लाइंट को मैं आपके लिए लोगो डिज़ाइन करूँगा तीस डॉलर का या पचास डॉलर का, और दूसरे को आप कहते हैं कि आपके लिए मैं लोगो डिज़ाइन करूँगा दो सौ तीस डॉलर का या दो सौ पचास डॉलर का, इसका मतलब ये हुआ कि आपके प्राइस का तयन ही नहीं है। अगर आप अपनी प्राइस का तयन नहीं कर सकते तो आप अपने काम में ईमानदारी और परसिस्टेंसी भी नहीं ला सकते। तो हमेशा फ्रीलांस कैरियर में अपनी प्राइस का तयन लाजमी करें। अगर आप प्राइस का तयन नहीं करेंगे, आपके कीमत का तयन नहीं होगा, तो आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। और क्लाइंट भी आपकी जब मुख्तलिफ प्राइस देखेगा तो वो जो आपका मयारी काम है वो आपका मेयार बरकरार नहीं रहेगा और आपके इमेज पर भी इससे मुतासर होगा। दूसरी बात यह है कि आप इग्नोरिंग रेफरल्स, रेफरल को इग्नोर न करें। फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस में रेफरल का मतलब ये है कि आप अपने काम के मुतालिक वीडियो बनाते हैं या आप पोस्ट बनवाते हैं। अच्छा क्लियर है, या आप कुछ लिखवाते हैं और अखबार में शेयर करते हैं। तो आसान मिसाल ये है जैसे कि किताब के मुसन्निफ़ के बारे में टेस्टिमोनियल होता है पहले पेज पे, क्योंकि जिसने किताब पढ़नी है वो उस टेस्टिमोनियल से होकर ही जाएगा। तो इसी तरह फ्रीलांस मार्केट में रेफरल को इग्नोर न करें। तीसरी बात, अच्छा तीसरी बात तो यहाँ नहीं है। अच्छा तीसरी बात यह है कि आप जब क्लाइंट के साथ फ्रीलांस मार्केट में तो आप कॉन्ट्रैक्ट ज़रूर साइन करें उनसे। जब आप क्लाइंट के साथ काम करते हैं तो आप दोनों के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर आप पैसे देख लेते हैं, आप उसका अखलाक देख लेते हैं, आप उसको मीठे अल्फाज देख लेते हैं, और आप जो आजकल के डायलॉग हमारे यहाँ होते हैं जो नॉर्मली कि हम काम करते हैं, प्रोजेक्ट को बनाते हैं, पैसे का लेन देन कर लेंगे, बहुत गलत बात है ये, बहुत गलत और एक अजीब हरकत है। हमारा इस्लाम हमें कहता है कि मामलात का लेन देन बहुत अहम हैं, चाहे मामलात दो भाइयों के दरमियान में हो, बाप बेटे के दरमियान में हो, भाई बहन के दरमियान में हो, मामलात क्लियर होने चाहिए। मामलात का दरस हमें तो हमारे यहाँ पे इतना बड़ा काम, इतना बड़ा बिजनेस के अंदर हम वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट डिफाइन नहीं करते हम एक दूसरे के साथ। तो बिजनेस के अंदर, कारोबार के अंदर अगर आप आपस में कोई तनाज़ा पेश आ जाता है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो याद रखें सिर्फ वही कॉन्ट्रैक्ट होता है जो आपको रेस्क्यू करता है, जो आपको बचाता है। कॉन्ट्रैक्ट को अहमियत दें, उस पर डेडलाइन मेंशन होनी चाहिए। लेकिन अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया और कारोबार या लेन देन में मसला आ गया या प्रॉब्लम आ गई और जो आपने प्रोजेक्ट लिया था आप नहीं कर पाए, तो फिर कल को क्या करेंगे? चौथी बात जो फ्रीलांसिंग मार्केट में बहुत अहम है, अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा काम लेना। आपसे मैंने पिछली क्लासेस में जिक्र किया था कि आप एंटरप्रेन्योरशिप शूज़ पहनिएगा, ज़रूर आप एंटरप्रेन्योरशिप शूज़ पहनिएगा, लेकिन बग़ैर टूल के इस्तेमाल, आप बग़ैर टूल के एंटरप्रेन्योरशिप शूज़ मत पहनिएगा, वरना बहुत नुकसान होगा। अच्छा, अब मैं आपको ज़रा एक्सप्लेन करता हूँ कि इसका क्या मतलब है कि आप टूल, आपके पास जो काम आ रहा है आप इसको आउटसोर्स करें, आप मज़ीद काम पकड़ें, आप लोगों से करवाएं। लेकिन अगर आप टूल इस्तेमाल नहीं कर रहे, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के टूल हैं, अकाउंटिंग के टूल हैं, जो काम आप आउटसोर्स करते हैं उसकी रिपोर्टिंग है डेली का, लेकिन अगर आप इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो आपको कैसे मालूम होगा, कैसे पता होगा कि आपने फलाना काम किसको दिया है, उसने कब डिलीवर करना है, कितना काम हो गया है, कितना काम कंप्लीट कर लिया है और किसने काम कब डिलीवर करना है। अगर आप मैनेजमेंट के टूल इस्तेमाल नहीं करेंगे और आप सिर्फ ज़बानी कलामी, इंशाल्लाह सर मैं आपको कल काम दे दूंगा, जी सर मैं आपको कल दे दूंगा, तो आप भरोसा करें यहाँ पर भी बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपने अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा काम ले लिया और आपने वो काम टाइम पर मुकम्मल न किया तो वो प्रोजेक्ट तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ आप अपने करियर पर भी दाव लगा देंगे। सत्तर की दहाई में मशहूर फिल्म स्टार के स्टार के बारे में आता है कि इसने अपने करियर में बहुत सारे फिल्मों के प्रोजेक्ट कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिए जो कि वो कंप्लीट ना कर पाया, और इसने अपने करियर तबाह सिर्फ और सिर्फ इस वजह से किया, ज़्यादा काम लेने की वजह से। तो अगेन मैं आपसे कह रहा हूँ कि हर चीज़ में मियाना रवी आप इख्तियार करें। जब उसने ज़्यादा फिल्में साइन कर ली और कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, टाइमिंग की कमी आई, डिलीवरी न कर पाया, तो जब डिलीवरी हो नहीं रही पा रही तो जो आम प्रोड्यूसर थे उन्होंने पैसा वापस मांगना शुरू कर दिया। तो बिल्कुल इसी तरह फ्रीलांस मार्केट में भी सब हम सब के साथ ये हो सकता है। आप तसव्वुर करें, आप एक आदमी हैं और आपने दस प्रोजेक्ट लिए उठा लिए, क्या आप इन दस प्रोजेक्ट के साथ इंसाफ कर पाएंगे? आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स हैं जिसमें आपने सोना है, फैमिली टाइम है, सोशल सर्कल है, अपनी सेहत का भी ख्याल करना है, क्योंकि हमने पहली क्लास में लिया बताया था कि अगर आपने सेहत का ख्याल नहीं किया तो आप एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम के शिकार हो सकते हैं, एक बहुत बड़ी बीमारी आपका पीछा कर सकती है। आपने अपनी खाने पीने की रूटीन का भी ख्याल करना है, और फिर आप और आप फिर आपकी नतीजतन क्या हो सकता है कि आपकी रेपुटेशन ख़राब हो सकती है, और फिर आप पैसा भी लॉस करते हैं और आप क्लाइंट को भी लॉस कर सकते हैं, ट्रस्ट भी लॉस कर सक करते हैं। और सबसे अहम बात मैंने कहा कि आप पाकिस्तान का इमेज ख़राब होता है, पाकिस्तान का नाम ख़राब होता है।
पाकिस्तान है तो हमें, अगर पाकिस्तान का नाम ख़राब हो गया, इसकी इमेज ख़राब हो गई, तो यकीन जानिए आपको कोई और काम दे देगा। लेकिन अगर एक दफ़ा किसी क्लाइंट ने पाकिस्तान का नाम, पाकिस्तान की इमेज उसके जहन में ख़राब हो गया, तो इस मुल्क को दोबारा काम देने को वो नहीं आएगा। आप और हम अपने मुल्क के ब्रांड एम्बेसडर हैं। आपको बहुत बड़ी एहतियात करनी है जब आप किसी से फ्रीलांस मार्केट में प्रोजेक्ट पकड़ें। वर्क लीड, क्या समझ में आया इससे? पांचवी बात हमारे पास ये है कि आप कुछ ना कुछ करें, कुछ ना कुछ करें। मैं ये कह रहा हूँ कि आप कुछ ना, ना कुछ भी ना करें और काम आपकी तरफ खुद ब खुद दौड़ता हुआ आ जाए। तो भाई न तो आप शाहरुख खान हैं और न आप आमिर खान हैं और न ही सलमान खान हैं और न ही आप वो क्या हैं हमारी कतरीना हैं कि आप कुछ भी ना करें और काम आपकी तरफ खुद ब खुद आ जाए। जब जब तक आप अपने काम के बारे में बताएंगे नहीं, अपना रेफरल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस पर अपनी बिडिंग पर तवज्जो नहीं देंगे और जो भी प्रोजेक्ट आपके काम से मुताल्लिक़ हो, आप उसकी सर्विस के मुताल्लिक़, आपके काम के मुताल्लिक़, आपकी सर्विस के मुताल्लिक़ आपने इस पर बिड करनी है। जब आप बिड करेंगे तो आपके पास काम आएगा। लेकिन हाँ, ये याद रखिएगा, ऐसा ज़रूर होगा कि आपके पास काम खुद आएगा। एक वक्त ज़रूर आता है कि काम आपको तलाश करता है, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा पाँच साल का पोर्टफोलियो चाहिए होगा फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस में। जब आपको पाँच साल का पोर्टफोलियो दरकार होगा तो उसके बाद या दो साल का, लेकिन आपको कुछ फीडबैक बहुत अच्छी चाहिए होती हैं और इसमें आपको अर्निंग भी बहुत अच्छी चाहिए, तो फिर इंशाअल्लाह ये वर्क काम आपको ढूंढेगा, आप काम को नहीं ढूंढेंगे, बल्कि आप कहेंगे कि भाई मुझे काम नहीं करना और काम कहेगा कि मुझे आपसे करना है, मुझे आपसे करवाना है। एम्प्लॉयर कहेगा कि मुझे आपसे करवाना है, क्योंकि वो आपकी वो सारी चीज़ें देख के आ रहा है। ये जो पांच गलतियां हैं जो फ्रीलांस करियर का सत्यानाश कर देते हैं, इनसे आप बचिए और बिट कीजिए।
बिड करते रहिए। जब तक आप फ्रीलांस मार्केट में आप बिड नहीं करेंगे, एम्प्लॉयर आपको काम नहीं देगा, और जब काम नहीं देगा तो फिर आप फ्रीलांस मार्केट करियर में सक्सेसफुल कैसे होंगे? freelancing नाम है एतमाद का। वाह वाह वाह, freelancing नाम है एतमाद का। पता नहीं कौन सी कौन सा ऐड है, ये वो वाला नहीं है। अगर आपका एतमाद अपने क्लाइंट या अपने एम्प्लॉयर के साथ फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस में पैदा नहीं होता तो भाई कहानी ख़त्म। आपके पास बहुत कुछ है, सब कुछ, लेकिन आपके ट्रस्ट बिल्ड नहीं होता क्योंकि आपकी बात इससे आगे नहीं चल पाती। अभी तक हमने जितनी भी बातें की वो freelancing के बेसिक रूल और रेगुलेशन और शराइत हमने समझ ली। अब हम आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिकल की तरफ जाएंगे और इंशाल्लाह हम जा रहे हैं। लेकिन ये बात जानना भी बहुत अहम है, अगर आप freelancing के वो सारे काम जो करने के हैं और जो नहीं करने के आप जान भी जाएं तो आप अच्छा एतमाद कैसे बनाएंगे, क्लाइंट के ट्रस्ट को कैसे गेन करेंगे। जब तक आप फ्रीलांस मार्केट में ये चार इम्पोर्टेंट फैक्टर नहीं करेंगे, आपकी बात क्लाइंट के साथ आगे नहीं बढ़ने वाली। चार इम्पोर्टेंट फैक्टर, नंबर एक आपकी प्रोफाइल, नंबर दो पोर्टफोलियो, नंबर तीन फीडबैक, नंबर चार वीडियो। जब तक आप इन चार चीज़ों को मद्देनज़र नहीं रखेंगे आप क्लाइंट का एतमाद हासिल नहीं कर सकते। अब हम चलते हैं नंबर एक प्रोफाइल। आपकी प्रोफाइल आपकी दुकान का वो नक्शा है जो कस्टमर को नज़र आता है। आपकी दुकान अच्छी है तो इस दुकान पर जाएंगे, आपकी दुकान पर कस्टमर आएगा भी और ख़रीदारी भी करेगा। जितना बड़ा आपका मॉल होगा इतने बड़े ही आपके ग्राहक होंगे और इतने ही ज़्यादा बिजनेस और पैसा आएगा।
तो आप अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट कीजिएगा, आप अपने बारे में सब कुछ बताएगा। इंशाल्लाह हम इसमें आपको प्रैक्टिकल प्रोफाइल के ऊपर जाके आप अपने काम के बारे में सब कुछ बताएं, आप अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताएं प्रोफाइल के ऊपर, आप इंडस्ट्रीज़ के बारे में बताएं जिनके साथ आपने काम किया है, और आप ये भी बताएगा कि आप कितने अरसे से काम कर रहे हैं, आपकी किन किन सॉफ्टवेयर के ऊपर एक्सपीरियंसेस हैं। ये बहुत अहम पॉइंट है क्लाइंट का ट्रस्ट बनाने में। नंबर एक पॉइंट क्या है क्लाइंट का ट्रस्ट बनाने में? प्रोफाइल बहुत अहम है। ये सारे मैंने आपको जो चार पांच पॉइंट बताए वो आपने नोट कर लिए होंगे। आप अपने काम के बारे में बताएं, एक्सपीरियंस के बारे में बताएं, इंडस्ट्रीज जिनमें आपने काम किया उनके बारे में बताएं। आप नोट कर रहे हैं या मैं वैसे तकरीर कर रहा हूँ?
कर रहे हैं नोट्स।
हाँ, ओके।
Yes sir.
जिनके आप जिनके साथ आप काम कर रहे हैं, आपने काम किया है और आप कितने अरसे से काम कर रहे हैं और किन किन सॉफ्टवेयर के ऊपर आपका एक्सपीरियंस है, ये सब आप अपनी प्रोफाइल के अंदर अपडेट करेंगे। इससे क्लाइंट का ट्रस्ट बिल्ड होता है आपके ऊपर। सेकंड नंबर पे पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो ऐसा है जैसे कि अगर आपको प्यास लगती है और आप किसी जनरल स्टोर में पानी की बोतल लेने जाते हैं और इसके फ्रिज में ठंडा पानी नहीं है और आप वहां से वापस आते हैं, इसका मतलब ये कि शॉपकीपर ने अपना बिजनेस लूज कर दिया। तो अपने पोर्टफोलियो ये वो अलमारी है या वो शेल्फ है जिसके अंदर फ्रीलांसर के तमाम काम के स्क्रीनशॉट, इनके तमाम काम और प्रोजेक्ट जिसने कंप्लीट कर चुके हैं वो इसमें पड़े होते हैं। एम्प्लॉयर जब आपकी पोर्टफोलियो चेक करता है और इसको खाली नज़र आता है तो वो ये ठंडे पानी वाली मिसाल कि वो आपकी दुकान से निकलेगा और दूसरी दुकान पर चला जाएगा जहाँ पे फ्रिज में ठंडा पानी की बोतल है। तो पोर्टफोलियो अच्छा बनाइए। इंशाअल्लाह कमिंग क्लासेस में इसके ऊपर हम डिटेल से गुफ्तगू फरमाएंगे। थर्ड में हमारे पास है फीडबैक। जब हम किसी दुकान से कुछ ख़रीदारी करते हैं और हम मुतमईन हैं कस्टमर सेटिस्फेक्शन से, जो प्रोडक्ट आपने ख़रीदी है, फॉर एग्जांपल इम्तियाज़ सुपरमार्केट या नाहिद सुपरमार्केट, तो जो प्रोडक्ट आपने ख़रीदी है तो आप औरों को भी बताएंगे इस प्रोडक्ट के बारे में, इस दुकान के बारे में कि भाई इम्तियाज़ में तो आजकल ऑफर चल रही है, गुल अहमद के अंदर आजकल कौन सी डील चल रही है सेवेंटी परसेंट की, क्या है आजकल?
कुछ चल रहा है तो हम दूसरों को बताते हैं ना कि फलानी डील चल रही है तो ये क्या है, और शॉप के बारे में आप अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, आप रेफरल के तौर पर लोगों को बताते हैं। तो इसी तरह ये बहुत ज़रूरी है जब आप फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस में काम करें तो आपकी प्रोफाइल फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस में रेफरेंस से भरी हो। जैसे कि मशहूर कहावत, जो दिखता है जो दिखता है वो बिकता है। ठीक है भाई। और जिस तरह किताब के मुसन्निफ़ के बारे में मैंने आपसे जिक्र किया कि भाई पहले सफ़े पर मुसन्निफ़ के तमाम औसाफ लिखे हैं कि भाई इतना अच्छा है, इतना अच्छा है, वरना अगर जिससे किताब पढ़ने वाले को शगफ हासिल होता है, और ये वो यूज़ हैं जो आपकी क्वालिटी के बारे में, आपकी सर्विस के बारे में, आपके अच्छी कम्युनिकेशन के बारे में, आपकी डेडलाइन के बारे में, आपकी प्राइस के बारे में बताते हैं, तो फीडबैक को मिस मत करें। वीडियो, अगर आपके फ्रीलांस मार्केट प्लेस में वीडियो मौजूद है तो एम्प्लॉयर को फ़ौरन पता चल जाएगा कि आपकी कम्युनिकेशन कैसी है। याद रखिएगा, इंग्लिश के अंदर वीडियो बनाइए, क्योंकि बिजनेस की ज़बान जो है वो इंग्लिश है। जब भी आप अपनी वीडियो बनाएंगे तो आप इसको इंग्लिश में रिकॉर्ड कराएं और एम्प्लॉयर को आपकी वीडियो देखकर पता चल जाएगा कि आपकी इंग्लिश स्पीकिंग कैसी है, आपकी कम्युनिकेशन कैसी है। ये चार चीज़ें एम्प्लॉयर का एतमाद हासिल करने में भरपूर मददगार साबित होंगी और होती हैं इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह बिलीव मी कि आप इनको फॉलो करें। इन चार से इंशाअल्लाह आपका बिजनेस, आपका freelancing career ओ फ्रीलांस मार्केट के अंदर जो अहम सवाल है कि हम अपना रेट, अपनी प्राइस कैसे डिफाइन करें, और ये बड़ी इम्पोर्टेंट डिबेट है, क्योंकि अगर आपको अपने काम का दाम नहीं मालूम, आप कैसे काम करेंगे? आपसे मैंने पूछा मुझे ये चीज़ बना दो, तो आपको पता ही नहीं, आप कहें कि नेगोशिएट कर लें, इतना रख लूँ, इतना रख लूँ, इतना रख लूँ।
यहाँ पर जो एक अहम सवाल है वो ये कि आप अपनी वर्थ जानते हैं, आप अपनी वैल्यू प्रोपोजिशन जानते हैं, यानी जो काम आप कर रहे हैं आपको इसकी वैल्यू मालूम है। अगर आपको अपनी प्राइस का पता है, आपको अपनी वर्थ का पता है, फिर तो स्काई इज द लिमिट। लेकिन अगर आपको अपनी वर्थ का ही नहीं पता तो यकीन जानिए आपको प्राइस का भी नहीं पता होगा। या तो आप बहुत कम रखेंगे और या इतने ही ज़्यादा कि एम्प्लॉयर को इस कीमत में वो काम वारा ना आता होगा। तो इस बात में दो बातें अहम हैं। एक तो ये कि मैं, मैं आपको कह दूं कि आप आठ डॉलर लगा दें, यही एशियन रेट चल रहा है और आठ डॉलर में आपको क्लाइंट काम दे देगा, पार्टिकुलर टास्क जो आप कर लें और बल्ले बल्ले आपका काम हो, आपने काम कर दिया, क्लाइंट का काम हो गया। दूसरा ये है कि आप अपना, आपकी जो एफर्ट लगेगी, जो आप आपका टाइम खर्च होगा, आपकी बिजली खर्च होगी, आपका इंटरनेट का खर्चा है, आपका एसी का खर्चा है, इन सब को आप जमा करें और आप अपने इसके हिसाब से आप अपनी प्राइस डिफाइन करें, आप अपनी प्राइस सेट करें। चलें एक मिसाल से इसको थोड़ा सा मज़ीद हम इसको आगे लेकर चलते हैं। अगर आप कंटेंट राइटर हैं, आम तौर पर एक कंटेंट राइटर 250 अल्फाज का 20 डॉलर लेता है, लेकिन दूसरी तरफ आप देखेंगे जो बड़े-बड़े मिल्स हैं, for example Forbes, Times, Wire dot com, इनका कंटेंट राइटर 1000 अल्फाज के 2000 डॉलर भी चार्ज करता है। तो यहाँ पर आपके जो रेट हैं इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंट, बहुत ज़्यादा वाज़ेह फ़र्क है। तो इसमें क्या सही और क्या गलत है। एक आम ब्लॉगर जो है वो किसी मिल्स के लिए नहीं लिख रहा, इसका मतलब कि वो पॉइंट जो उसका एम्प्लॉयर है वो उसकी इंग्लिश नहीं नोट करेगा, वो उसके जो आम है वो सादा तौर पे उसको इतना ज़्यादा उसको जो इसका क्वालिटी है उसको नहीं चेक एंड बैलेंस करेगा। लेकिन जो बड़े बड़े मिल्स हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं, बड़े बड़े एजेंसीज हैं, वो ब्रांड्स हैं, वो अपने ब्रांड के हिसाब से आदमी को कंटेंट राइटिंग का काम देते हैं। हर आदमी को कंटेंट राइटिंग का काम नहीं देंगे, वो कंटेंट राइटिंग का काम इसको देंगे जो इसके माहिर हों, जिनके पास आठ दस साल का एक्सपीरियंस हो और वो इसके बारे में टॉप की नॉलेज रखते हों, और जो ये पता नहीं लगाने देगा कि इंग्लिश इसकी प्राइमरी लैंग्वेज नहीं है। ये बहुत बड़ा फैक्टर है कि जब भी किसी कंटेंट राइटर को हायर करते हैं तो क्या अंग्रेजी इसकी प्राइमरी लैंग्वेज है कि नहीं। अगर प्राइमरी लैंग्वेज नहीं है, पढ़ने वाला बड़ा होशियार है, बहुत क्रेजी है, बहुत तेज़ है, इसको पता चल जाता है। तो इसी तरह जितना भी बड़ा ब्रांड होगा इतने ही इसका काम की क्वालिटी और इतने ही इसकी प्राइस में वाज़ेह फ़र्क पाई जाएगा। जब आप अपनी प्राइस फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं तो नंबर एक, आपकी वर्थ क्या है? Big brands pay big prices, ठीक है। जब भी आप अपनी प्राइस फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं तो नंबर एक, आपकी वर्थ क्या है, और नंबर दो, आप अपने काम में क्या वैल्यू ऐड करेंगे, value you you are adding to employer. आप ये देखिए, आप एक पार्टिकुलर काम करने के एक्सपेंसेस क्या हैं, क्या हैं। आप जब एक्सपेंसेस को पहचान लेंगे तो प्राइस भी ऑटोमेटिकली निकल आएगी। अगर आपके एक्सपेंसेस प्राइस दोनों बराबर हैं तो भाई आप कमाएंगे क्या? अगर आपके एक्सपेंसेस हैं जो आप पार्टिकुलर काम कर रहे हैं उसके एक्सपेंसेस आपके पास आ रहे हैं पचास रुपये और आप पचास रुपए के अंदर वो काम करके दे रहे हैं, तो आपने क्या कमाया?
क्योंकि आपने एक्सपेंसेस निकाल कर ही आपने प्रॉफिट गेन करना है। और ये सिर्फ फ्रीलांसिंग के लिए नहीं बल्कि हर बिजनेस और कारोबार में ये रोल अप्लाई होता है। यहाँ तक अगर आप एग्री हैं कि कोई अगर कहता है कि भाई ये रोल हर कारोबार और बिजनेस में अप्लाई नहीं होता तो वो मुझसे डायलॉग कर सकता है। आपके बिजली का बिल, आपके इंटरनेट का बिल, आपकी मेहनत। चलें एक मिसाल से इसको ले लेते हैं और और मज़ीद इसको की जानकारी कर लेते हैं और इसकी डीप एंड ड्राइव करते हैं, थोड़ा सा समझते हैं। आप कंटेंट राइटर हैं, उसी मिसाल को ले लेते हैं, और आपको 45 मिनट 250 अल्फाज लिखने में लगते हैं और 500 अल्फाज लिखने में आपको एक घंटा 30 मिनट लगते हैं। और अगर आप एक घंटा 30 मिनट के 40 रुपये चार्ज करते हैं तो आप इसको तकसीम कर दीजिएगा पर मिनट के हिसाब से, तो इससे आपको आपकी पर घंटे का हिसाब मालूम हो जाएगा। तो प्राइस डिफाइन करने में your worth and value you are adding to employer मद्देनज़र रखिएगा, इसको आपने ध्यान में रखिएगा। आपको आपकी प्राइस और टाइम का पता चल जाएगा। आपकी जो प्राइस पर आवरली आप उसको देंगे, इससे आपको इसका पता चल जाएगा। कोई सवाल आज की क्लास में या जी?
अ, सर आपने कहा था कि बिड करें फ्रीलांसर में।
हम्म।
तो सर वो जब हम फ्रीलांसर ओपन करते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो।